नमस्ते। मैंने अभी अभी ये पुस्तक पढ़ा। Your prime minister is dead by Anuj Dhar. बहुत ही अच्छी पुस्तक है और शास्त्री जी की मृत्यु को लेकर आज भी कई सारे प्रश्न हमारे मन में ऐसे ही है। तो ये पुस्तक है। इस पुस्तक के कुछ पन्ने मैं आज आपको पढ़कर सुनाना चाहती हूँ। तो जनवरी 1966 जनवरी 1966 का महीना था और लाल बहादुर शास्त्री हिंदुस्तान और पाकिस्तान की बीच शांति स्थापित करने के लिए यूएसएसआर यानी कि आज रशिया कह सकते हैं। सो यूएसएसआर के कहने पर उज्बेकिस्तान के ताशकेंट नगर में गए थे। ताशकेंट में वो थे, शांति स्थापित हुई, एग्रीमेंट साइन हुई, सब कुछ हुआ। और फिर अगले दिन कुलदीप नैयर अपनी होटल में थे। जैसा कि हम सब जानते हैं, कुलदीप नैयर लाल बहादुर शास्त्री के मीडिया में थे, उनके मीडिया सेक्रेटरी, उनके मीडिया एडवाइजर थे। तो कुलदीप नैयर के दरवाजे पर किसी ने ज़ोर से धक, उठो उठो, कुलदीप नैयर जी, उठो उठो। सुनने में आया है कि लाल बहादुर शास्त्री मर गए हैं, उठो उठो। कुलदीप नायर चौंक गए और उठे और दरवाज़ा खोल के फ़ौरन निकले। दो तीन घंटे, चार घंटे पहले ही वो लाल बहादुर शास्त्री से मिले थे। एग्रीमेंट साइन हुआ था। हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों ने एग्रीमेंट पे साइन किया था। उसके बाद एक पार्टी भी हुई थी। पार्टी साढ़े आठ, नौ, साढ़े नौ तक चली और पार्टी के बाद सब लोग अपने अपने रूम के लिए चले गए थे और उस पार्टी के दौरान कुलदीप नैयर की प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री से मुलाकात हुई थी चंद घंटे पहले और एकदम ठीक ठाक ही लग रहे थे, सब सही ही लग रहा था। तो कुलदीप नैयर एकदम चौंक गए। फिर डाचा में जहाँ शास्त्री रुके हुए थे वहाँ पे जाकर देखा तो पता चला कि लाल बहादुर शास्त्री सच में मर गए हैं। तो शास्त्री जी की लाश लेकर कॉफिन में उनकी शव को डालकर ताशकंद से हिंदुस्तान उनका शव वापस लाया गया। उनका शव वापस लाया गया तो उसके बाद पार्लियामेंट में काफ़ी सारी बातें हुई। का पार्लियामेंट में बहुत सारी बातें हुई।
कई सारे लोगों ने, जनसंघ वालों ने, स्वतंत्रता पार्टी वालों ने और कई सारे कांग्रेस के सांसदों ने, कई सारे कांग्रेस पक्ष के अपने सांसदों ने कांग्रेस सरकार पर बहुत सारे प्रश्न उठाए और इन सारे प्रश्नों का उत्तर मंत्री स्वर्ण सिंह और मंत्री वाई बी चौहान दे रहे थे। मंत्री स्वर्ण सिंह और मंत्री वाई बी चौहान जो जो पूछ रहे थे बाकी के सांसद, उनका उत्तर देते हुए जा रहे थे और लोगों के मन में काफ़ी सारे प्रश्न थी। सबसे पहले तो लाल बहादुर शास्त्री को दिल का दौरा पड़ा। वो उठकर अपने द्वार तक आकर, द्वार खोलकर कॉरिडोर में जाकर बगल वाले का उन्होंने दरवाज़ा ठोका और बोला, उठो उठो, मुझे दिल में दर्द हो रहा है, उठो उठो, जाकर मेरे डॉक्टर को लेकर आओ। क्या प्रधानमंत्री के बेडसाइड पे एक इंटरकॉम टेलीफोन नहीं थी? क्या प्रधानमंत्री यूँ रिसीवर उठा के एक बटन प्रेस करके किसी को भेजो, किसी को भेजो करके नहीं बोल सकते थे? प्रधानमंत्री उठ के कॉरिडोर में जाकर किसी को बुलाने की क्या आवश्यकता थी? क्या प्रधानमंत्री के पलंग के बगल में एक इंटरकॉम टेलीफोन था या नहीं? इस पर स्वर्ण सिंह और वाई बी चौहान ने उत्तर दिया, या कि एक मिनट, आपने आपने वो पिक्चर देखा है अजय देवगन की? सिंघम, नहीं नहीं, दृश्यम दृश्यम, आपने वो पिक्चर देखा है अजय देवगन की, दृश्यम? उसमें वो एक पड़ोसी होता है, अजय देवगन का पड़ोसी, और ये पुलिस वाले जो भी पूछते हैं वो पड़ोसी हमेशा एक ही सेंटेंस बोलता है, यकीन के साथ तो नहीं कह सकता, शायद पीली कार थी, शायद पीली कार नहीं थी, यकीन के साथ तो नहीं कह सकता, शायद अजय देवगन था, शायद अजय देवगन नहीं था, यकीन के साथ तो नहीं कह सकता, शायद ह्युंडई कार थी, शायद टाटा कार थी। सॉरी, हंसना नहीं चाहिए, पर विश्वास कीजिए, ये पुस्तक पढ़ते पढ़ते मुझे बिल्कुल अजय देवगन की वो पिक्चर ही याद आ रही थी। सच में। लाल बहादुर शास्त्री उठ के क्यों गए? क्या उनके पलंग के बगल में एक इंटरकॉम टेलीफोन था या नहीं था? यकीन के साथ तो नहीं कह सकते, शायद टेलीफोन थी, शायद टेलीफोन नहीं थी। बाकी की सारी स्टाफ को होटल में रुकाया गया था। सिर्फ़ लाल बहादुर शास्त्री और तीन चार गिने चुने लोगों को होटल से दूर एक बंगले में, रशिया में उसे डाचा कहते हैं, डाचा यानी कि छोटा सा महल, डाचा, एक बड़ा बंगला या छोटा सा महल। तो प्रधानमंत्री की बाकी की स्टाफ तो होटल में रुकी हुई थी। केवल प्रधानमंत्री और कुछ एक दो लोगों को यहाँ होटल से दूर डाचा में रुका गया था। ये अलग अलग कमरे में रखना, ये किसका आइडिया था? ये भारत सरकार ने किया या रशिया सरकार ने किया? यकीन के साथ तो नहीं कह सकता। शायद इंडियन गवर्नमेंट ने अरेंजमेंट्स किया या फिर शायद रशियन गवर्नमेंट ने ये अरेंजमेंट किया। लाल बहादुर शास्त्री के साथ उनके पर्सनल डॉक्टर, उनके वैद्य आर एन चुग, वो आर एन चुग गए थे और आर एन चुग ने कहा कि ऑक्सीजन मास्क नहीं थी कमरे में। लाल बहादुर शास्त्री एक हार्ट पेशेंट थे। पहले ही उनको एक बार दिल का दौरा पड़ चुका था। उनकी मेडिकल रिपोर्ट रशिया को भेज दी गई थी। ऐसी परिस्थिति में विदेशी अतिथि, विदेशी प्रधानमंत्री अतिथि को जो जो चाहिए सब वहीं पे रखना कायदा होता है। आर एन छक कह रहे हैं कि वहाँ पे ऑक्सीजन मास्क रखा ही नहीं था। वहाँ पे ऑक्सीजन मास्क क्यों नहीं था? था या नहीं था? यकीन के साथ तो नहीं कह सकता। शायद वहाँ पे ऑक्सीजन सिलेंडर था, शायद वहाँ पे ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं था। यकीन के साथ तो नहीं कह सकता। ये शास्त्री जी के दो दो डेथ सर्टिफिकेट क्यों हैं? एक इंग्लिश में डेथ सर्टिफिकेट है, उसमें मृत्यु का कारण अलग है। एक रशियन में डेथ सर्टिफिकेट है, उसमें मृत्यु का कारण कुछ अलग ही बताया है। ये एक ही आदमी के एक ही दिन में दो दो डेथ सर्टिफिकेट क्यों है? यकीन के साथ तो नहीं कह सकता। शायद रशिया से, रशियन भाषा से इंग्लिश में ट्रांसलेट करते समय ट्रांसलेटर ने कुछ गलती कर दी हो। शायद ट्रांसलेशन में कोई गलती हो गई हो। यकीन के साथ तो नहीं कह सकता। दो डेथ सर्टिफिकेट है और दोनों डेथ सर्टिफिकेट पर डॉक्टर्स भी अलग अलग है। रशियन में जो डेथ सर्टिफिकेट है, उस पे आठ डॉक्टर्स है, आठ डॉक्टर्स के हस्ताक्षर है। इंग्लिश में जो डेथ सर्टिफिकेट है, उस पे केवल छह डॉक्टर्स के हस्ताक्षर है और डॉक्टर्स भी अलग अलग है। इसमें साइन करने वाले डॉक्टर अलग है, इसमें साइन करने वाले डॉक्टर अलग है। एक ही प्रधानमंत्री के डेथ सर्टिफिकेट के दो अलग अलग कारण और दो अलग अलग डॉक्टर्स, ये सब क्या हो रहा है? ये क्या कंफ्यूजन है? यकीन के साथ तो नहीं कह सकता। शायद आठ डॉक्टर्स थे रशियन डेथ सर्टिफिकेट साइन करते समय शायद दो डॉक्टर्स घर चले गए या शायद दो डॉक्टर्स खाना खाने चले गए, पता नहीं, यकीन के साथ नहीं कह सकता।
लाल बहादुर शास्त्री के डॉक्टर डॉक्टर आर एन शक कह रहे हैं कि रशियन सरकार ने पोस्टमार्टम करके देंगे करके उन्होंने ऑफ़र किया। उन्होंने कहा कि आपके लोग भी आए, आर एन चुग और बाकी के आपके लोग भी वहीं खड़े रहे, उपस्थित रहे, चश्मदीद गवाह बन के वो भी वहीं खड़े रहे। हम पूरा सर से पाँव तक क्लियर कट पोस्टमार्टम करके देंगे, आप शव को पोस्टमार्टम के बाद हिंदुस्तान लेकर जाए। रशियन सरकार ने पोस्टमार्टम का ऑफ़र दिया था, पोस्टमार्टम क्यों नहीं किया? रशिया ने कह रही थी कि पोस्टमार्टम करके देंगे, तो आपने मना क्यों किया? यकीन के साथ तो नहीं कह सकता, शायद रशिया ने पोस्टमार्टम का ऑफ़र दिया, शायद नहीं दिया। हिंदुस्तान के आपने रशिया में कहा कि नहीं नहीं, रशिया में पोस्टमार्टम नहीं करना है, हिंदुस्तान वापस आकर हम हिंदुस्तान में ही पोस्टमार्टम करेंगे, पर हिंदुस्तान में भी पोस्टमार्टम नहीं हुआ। बिना पोस्टमार्टम के ही शास्त्री जी का अंतिम संस्कार हो गया। पोस्टमार्टम क्यों नहीं हुआ? यकीन के साथ तो नहीं कह सकता, शायद पोस्टमार्टम नहीं हुआ। पोस्टमार्टम नहीं हुआ क्योंकि पोस्टमार्टम नहीं हुआ। सब लोग जानते हैं कि जब प्रधानमंत्री कहीं जाते थे तो कोई नौकर चाकर उनका सामान नहीं बांधता था। उनका हर एक सामान उनकी पत्नी श्रीमती ललिता शास्त्री स्वयं एक एक चीज गिन के चुन के पैक करती थी, गिन के चुन के सूटकेस में रखती थी। इस बार भी श्रीमती ललिता शास्त्री ने एक एक चीज खुद पैक की हुई है। श्रीमती ललिता शास्त्री बार बार कह रही है कि जो फ्लास्क उन्होंने भेजा था वो वाली फ्लास्क वापस नहीं आई है, एक फ्लास्क मिसिंग है। और ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसी फ्लास्क से आखिरी बार लाल बहादुर शास्त्री ने पानी पिया था। दूध पीने के बाद उन्होंने उसी ग्लास से पानी पिया था और बात नहीं कर सकते थे, मर रहे थे, तब उन्होंने बार बार उस फ्लास्क की तरफ इशारा भी किया। सब कह रहे हैं कि बार बार बात नहीं कर पा रहे थे, बट इशारे से बार बार वो उस फ्लास्क को दिखा रहे थे। वो फ्लास्क वापस नहीं आई है, वो फ्लास्क कहाँ गई? यकीन के साथ तो नहीं कह सकता, शायद वो फ्लास्क वापस आई, शायद वो फ्लास्क वापस नहीं आई।
<laughs> सॉरी, क्या करें? ये श्रीमती ललिता शास्त्री और लाल बहादुर शास्त्री के छह बच्चे, छह के छह बच्चों को और उनकी पत्नी को जान मोहम्मद पर शंका है। They have doubt जान मोहम्मद पर उनको संदेह है, शंका है। लाल बहादुर शास्त्री का रेगुलर महाराज थे, रेगुलर खाना बनाने वाले रसोईया थे रामनाथ। वो तो साथ में गए ही गए थे। दशकों से रामनाथ शास्त्री जी के लिए खाना बना रहे थे। शास्त्री जी ने कोई एक्स्ट्रा कुक चाहिए करके नहीं बोला था। शास्त्री जी ने कभी नहीं कहा कि रामनाथ बस नहीं हो गया, एक और कुक चाहिए। तो एक और जो ये एक्स्ट्रा कुक आया था जान मोहम्मद, इसको किसने भेजा? और ललिता शास्त्री को और छह के छह बच्चों को उस पर शक है। आप उसको बुला के इंक्वायरी कब करेंगे? देखिए, बस यही एक प्रश्न है जिसका वाई बी चौहान ने और स्वर्ण सिंह ने यकीन के साथ उत्तर दिया। हमें पक्का विश्वास है कि जान मोहम्मद बहुत ही अच्छा आदमी है। हमें पक्का विश्वास है कि वो वो मौलाना अब्दुल कलाम के घर, मौलाना आज़ाद के घर में काम कर रहे थे और मौलाना आज़ाद के घर में उन्होंने बारह साल काम किया। हमें जान मोहम्मद के चरित्र पर संपूर्ण विश्वास है। हम यकीन के साथ कह सकते हैं कि वो बहुत अच्छे इंसान हैं, इसीलिए हम रशिया से जान मोहम्मद को नहीं बुलाएँगे और हम कोई जान मोहम्मद से पूछताछ नहीं करेंगे। ललिता शास्त्री को शक हो रहा हो तो उनकी मन की शांति के खातिर भी हम एक बार जान मोहम्मद को बुलाकर पूछताछ नहीं करेंगे, क्योंकि हमें जान मोहम्मद पर यकीन है। बस यही एक प्रश्न था जिसका कांग्रेस ने यकीन के साथ उत्तर दिया। फाइनली 1966 में कुछ महीनों बाद कांग्रेस ने अनाउंस किया कि वो इंक्वायरी कमेटी बिठाएँगे और मृत्यु की कैसे हत्या हो गई सब जाँच करने की इंक्वायरी कमेटी बिठाएँगे। किसके लिए इंक्वायरी कमेटी बिठाएँगे? महात्मा गांधी की हत्या की दोबारा जाँच हो, इसके लिए इंक्वायरी कमेटी बिठाएँगे। अरे मरे हैं लाल बहादुर शास्त्री और तुम जाँच करवा रहे हो महात्मा गांधी की हत्या की। समझ में नहीं आता ये हो क्या रहा था। उसके बाद जैसा कि हम सब जानते हैं 75 में इमरजेंसी हुई, सब हुआ। फिर 77 में, 77 में मोरारजी देसाई वापस से प्रधानमंत्री बने। मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने अनाउंस किया कि वो लाल बहादुर शास्त्री के मृत्यु की एक एक बारीकी से जाँच करवाएँगे।
जैसे ही मोरारजी देसाई ने अनाउंस किया कि शास्त्री की मृत्यु की एक एक बात की जाँच होगी, जैसे ही उन्होंने अनाउंस किया, फ़ौरन पटकन शास्त्री जी के जो पर्सनल डॉक्टर थे आर एन चुग, जो उनके साथ ताशकंद में थे, जो उनके साथ, जो बरसों से शास्त्री जी के साथ थे और ताशकंद में उनके साथ थे, उनकी रोड एक्सीडेंट में हत्या हो गई। रोड एक्सीडेंट। पत्नी बच्चों समेत कार में जा रहे थे आर एन चुग, पीछे से एक ट्रक आई और पत्नी बच्चों समेत आर एन चुग को मार दिया ट्रक ने। उसके बस चार पाँच दिन बाद कुक, वो रसोईया रामनाथ, जो कि विश्वस्त था, जो कि बरसों से उनके घर में काम कर रहा था और जो कि ताशकंद में शास्त्री जी के साथ था, उसका भी एक्सीडेंट हो गया। जैसे ही मोरारजी देसाई ने कहा कि हमारी जनता सरकार जाँच करवाएगी, दो प्रमुख, दो अति प्रमुख गवाह, डॉक्टर आर एन चुग और कुक रामनाथ, दोनों की हत्या हो गई। um, बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होती है, लेकिन वीडियो बहुत लंबी होती जा रही है। मेरी आप सबसे विनती है कि आप ये पुस्तक अवश्य पढ़ें। मैंने यहाँ तक सुनाया है, क्योंकि मैंने यहाँ तक सुनाया है, आगे की कहानी मैं फिर कभी सुनाऊँगी, अगर आप में से किसी ने पुस्तक नहीं पढ़ा है तो। मेरी विनती है कि आप स्वयं पुस्तक लेके पढ़ लें। जो पढ़ नहीं सक, जिनके पास पढ़ने का टाइम नहीं है, वो मुझे बोले, मैं बाकी का आधा फिर कभी आकर आप लोगों को सुनाती हूँ। नमस्ते।